वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। प्यारे मित्रों, मैं आपका साथी इंद्रजीत सिंह आज एक नए टॉपिक के साथ में। तमाम भारत के अंदर स्पीड गवर्नर की जो प्रक्रिया है सरकार की तरफ से वो लागू हो चुकी है। इससे कैसे बच सकते हैं इस बारे में आज चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। उससे पहले जो कि हर बार मैं कहता हूं आप सभी से मित्रों से कि दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। वह जो भाई अभी तक ट्विटर अकाउंट से नहीं जुड़े वो ट्विटर अकाउंट से जुड़ें और ट्विटर अकाउंट से जुड़कर वो लोग मेरा ट्विटर हैंडल है परिवहन पंच, उसको ज्वाइन करें। जो भाई फेसबुक पे हैं वो भाई Voice Of Transport, फेसबुक के ऊपर Voice Of Transport का पेज है उसको लाइक करें। आरपीपी ग्रुप है राजधानी परिवहन पंचायत ग्रुप, उसको आप ज्वाइन करें, जिससे आपको सारी सुविधाएं और सारी समस्याओं का हल होता रहे। आज जैसा कि मैंने अभी शुरुआत में बताया कि स्पीड गवर्नर आज पूरे भारतवर्ष में लागू हो चुका है, नहीं हुआ तो हो जाएगा। अब यहाँ पर सरकार और सरकार के द्वारा चुनी हुई एजेंसियां जो कि एक आय का स्रोत बन जाती हैं हमारे इस सेक्टर से। ट्रांसपोर्ट सेक्टर के अंदर tyre, indicator, bulb, seat cover, seat parts, mobile, Mobil oil, filters, पता नहीं अनेकों प्रकार की एसेसरीज और नंबर प्लेट तक की चीज़ों को लेकर एक बहुत बड़ी धांधली चलती आई है और चल रही है, क्योंकि वो लोग प्री प्लान्ड हैं, वो लोग सब एक चैनल पे बैठे हुए हैं, उनका एक सिस्टम है, ऊपर से शुरू होते हैं नीचे तक सबको मिलता बराबर का हिस्सा मिलता चला जाता है और वो लोग अपना अपना काम करते चले जाते हैं। मैं नेता प्रति आप लोगों से एक बात करता हूं कि आप जो कार्य करने जा रहे हैं, चाहे आपके लिए स्पीड गवर्नर के तीन हजार रुपये ज़्यादा मायने ना रखते हों, लेकिन आपको याद होगा कि आप कभी किसी दुकानदार से दस पैसे के लिए भी लड़ पड़ते हैं, क्योंकि वो आपका हक है। आप होटलों में अपनी मर्जी से कितनी भी टिप दियाएं, आप अपनी शादी में, किसी की शादी में किसी को कितना गिफ्ट दे दें, कितने नोट उड़ा दें, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन आपकी हक हलाल की कमाई में आप एक रुपया भी किसी को दस पैसे, एक रुपया तो बहुत दूर की बात है, दस पैसे किसी को नहीं देना चाहते। अब यहाँ बात आती है स्पीड गवर्नर की तीन हजार रुपये आपके देने की। राजधानी परिवहन पंचायत ने प्रयास किया और ये कर दिया कि जो भी स्पीड गवर्नर है नया जो लगेगा वो कंपनी से लगकर आएगा। ये बात हमने फिट कर दी थी, कह दी थी। इसी प्रकार हमने पैनिक बटन के लिए बात चली थी तो वो हमारी बात पे उन्होंने मोहर लगाते हुए पैनिक बटन भी ये कर दिया था कि कंपनी से लगकर आएगा, बाहर लगवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि जो परिवहन पंचायत ने कार्य किए हैं। स्पीड गवर्नर के बारे में आज आपको क्या बताने जा रहा हूं कि हमारी थोड़ी सी कहीं ना कहीं कमजोरी रह जाती है।
सत्रह के अंदर स्पीड गवर्नर आया था, हमने उसको रुकवाया। ऐसा ऐसा चलता चला गया, बनता चला गया। अब हालात ये हो गए हैं कि इन लोगों ने कमाई का एक जरिया बना लिया। हम फिटनेस करवाने के लिए अपने ट्रांसपोर्ट विभाग में जाते हैं, वहाँ पर हमारी गाड़ी को चेक करते हैं, वो लोग जैक लगा के भी चलाते हैं। जब अगर हमारा स्पीड गवर्नर का सर्टिफिकेट भी हो तब भी वो जैक लगा के देखते हैं। जब वो जैक लगाकर देखते हैं तो मेरे मित्रों, जो बात मैं अभी आपको कहने जा रहा हूं, अगर आपको अच्छी लगे तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं और मेरी बात से सहमत हो तो उसके लिए आप मेरे से जुड़े भी। आप लोग देखते हैं कि कई गाड़ियों में वो जैक लगा के गाड़ी की स्पीड देखते हैं, गवर्नर सर्टिफिकेट होने के बावजूद भी। हमारा मसला क्या है, सरकार का मसला क्या है, कानून का मसला क्या है कि आपकी गाड़ी की स्पीड 80 किलोमीटर से ज़्यादा ना हो। ये कानून कहता है, ये सरकार कहती है, ये सरकारी विभाग कहता है, इसीलिए वो जैक लगाते हैं। मैं और आप सभी वॉलंटरी ये बात के लिए तैयार हैं कि आप हमारी गाड़ी में जैक लगवाएं और स्पीड चेक करें, तो फिर इस तीन हजार रुपए की जुर्माने की जरूरत नहीं है ना। दोस्तों, मेरी इतनी सी बात आप पकड़ लेना मात्र कि जब विभाग को गाड़ी चेक करनी है, जब आपकी गाड़ी का स्पीड गवर्नर है, उसके बावजूद आपकी गाड़ी पे जैक लगता है तो मतलब उनको कहीं शंका होती है, तो वो सभी शंका दूर करें। तीन हजार की जरूरत नहीं, क्योंकि गाड़ी पास उस अधिकारी ने करनी है, वो अधिकारी गाड़ी पे जैक लगाए या मशीन लगाए, हमें मतलब नहीं है। हमारी गाड़ी की स्पीड अगर इक्यासी हो तो हम दोषी हैं, हम अपना सर्टिफिकेट लेके आएंगे। ये एक ऐसी चीज है मेरे मित्रों, आपकी गाड़ियों में लगी हुई है और आप निरंतर पूरा प्रयास करते रहते हैं कि इसको तोड़ दें, ब्रेक कर दें, कि इस गाड़ी की स्पीड बढ़ जाए। पर जिन गाड़ियों की कंपनी से लगा हुआ स्पीड गवर्नर है और जिन लोगों ने अपनी स्पीड नहीं हटवाई, वो गवर्नर कभी भी स्पीड को जंप नहीं करता, जो बांध दी गई उससे कम ही चलता है। ये बात सत्य है। जब ये बात सत्य है तो मेरे दोस्तों, किस लिए आप तीन हजार रुपए देते? मैं बार-बार आपसे बोलता हूं कि पूरे भारतवर्ष में राजधानी परिवहन पंचायत कार्य कर रही है, आप लोग सदस्य बने, आप लोग साधारण सदस्य, ये ऊपर नंबर लिखा है, दस रुपए की मासिक सदस्यता लेकर जुड़ सकते हैं। अगर आपको कार्यकारिणी बनना है तो पांच सौ रुपए साल का भुगतान कर सकते हैं। हमारा मकसद क्या है कि आप तीन हजार रुपए वहां दे रहे हो, बचाने का प्रयास है। पैनिक बटन और पता नहीं कितने टंटे हैं जो कि एक संस्था होने पे जब फाइट करेगी तो हम उस चीज को ठीक कर सकते हैं। अब आप कहोगे कैसे ठीक कर सकते हैं? आज हम परिवहन पंचायत के सदस्य बन गए और हर आदमी सदस्य बन गया, चाहे वो दस रुपए मासिक देके बन गया।
एक कप चाय तो यूनियन के नाम पे खर्च कर सकते हो। अब आप अथॉरिटी में गए, आपकी गाड़ी लाइन में लगी, आप वो सर्टिफिकेट लेके नहीं गए जो तीन हज़ार रुपए में बाज़ार में मिलता है। आपने दस रुपए दिए मात्र और तीन हज़ार का सर्टिफिकेट है, आप लेकर नहीं गए, लेकिन सौ की सौ गाड़ियाँ परिवहन पंचायत की खड़ी हैं, कौन माई का लाल सर्टिफिकेट मांग सकता है उनसे बताइए। हमारा एक ही सवाल होगा, जैक लगाओ, स्पीड चेक करो, अगर स्पीड गलत है तब आप हमारी बात कीजिए, और या आप बाहर चलिए, जो आपके टाउट, जो आपके दल्ले, जो आपके दलाल किस्म के लोग बाहर एजेंसी में बैठे हुए हैं, जो कि गाड़ी में सिर्फ एक पर्चा देते हैं, उस पर्चे का आपको तीन हजार पे करना होता है, वो कोई ट्रायल नहीं करते, उनके पास कोई सिस्टम नहीं है कि वो आपकी स्पीड चेक करते हैं। दोस्तों, मेरी वाणी गंदी हो सकती है, मेरे शब्द अच्छे नहीं हो सकते, पर मेरे को दर्द है क्योंकि मेरी गाड़ी की भी पासिंग आएगी ना, साल में दो साल में एक बार तो मुझे भी जाना पड़ेगा ना, तो मैं उस तीन हजार को क्यों दूँ जो कि गैर कानूनी है। मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ हूँ, आप भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं। हमारे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री कहते हैं भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, हमारे केजरीवाल, खट्टर, योगी सभी कहते हैं भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, लेकिन ये सभी भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? हम चुप हैं, हमने अपने मुँह पे टेप लगा रखी है। हम बाहर ग्रुपों में या और बहुत जगह बहुत सी बातें कर देंगे, ये ऐसा कर गया, फलां ऐसा कर, अरे सब कुछ कर गया। अपने राइट्स के लिए फाइट करो मेरे मित्र, अपने राइट्स के लिए फाइट करो। आज की वीडियो मात्र मैं सिर्फ आपको समझाना चाह रहा हूँ कि अगर आपकी गाड़ी में स्पीड गवर्नर लगा हुआ है और वो अस्सी से ज्यादा नहीं भागती, तो क्या आपको तीन हजार रुपये खर्च करने चाहिए? करने चाहिए? नहीं करने चाहिए ना। तो आप लोग परिवहन पंचायत की दस रुपए की मासिक शुल्क जो सदस्यता है वो ले लीजिए। कार्यकारिणी में आना है तो आप कार्यकारिणी में आ जाइए, जिससे हम पूरे देश के अंदर एक जो पीएल की हम बात करते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट जाने की बात करते हैं, हमारे पास पैसे नहीं है मेरे मित्रों। ना आप सेठ हैं ना मैं सेठ हूँ। हमारे पास 19 मई से हमने कलेक्शन चालू करी है, 30 मई तक हमारे पास तीन हजार रुपए इकट्ठे हुए थे। इन दो दिनों के अंदर हमारे पास डेढ़ सौ रुपए इकट्ठा हुआ है। लाखों रुपए लगते हैं वकीलों के पास जाने के लिए। और मैं तो संगठन की ताकत बनाने की बात कर रहा हूँ। अगर आपको स्पीड गवर्नर से बचना है, आप किसी को गलत मत कहना कि उसने काम नहीं किया। आप पहले ये उंगली तीन जो आपकी तरफ आ रही है ना, ये तीन उंगली इनकी तरफ देखो, क्या मैंने कुछ पार्टिसिपेट किया? एक आदमी बार बार ये कह रहा था कि स्पीड गवर्नर बच सकता है, बच सकता है, बच सकता है। आज उत्तर प्रदेश से मुझे फोन आते हैं, उत्तराखंड से मुझे फोन आते हैं, गुड़गांव से, फरीदाबाद से मुझे फोन आते हैं, भाई साहब ये स्पीड गवर्नर के पैसे इतने मांग रहे हैं, कोई चार चार हजार रुपए मांग रहा है। क्यों भाई? मुंबई से फोन आते हैं, इतने पैसे मांग, किस लिए दो पैसे आप उनको?
आप छोटी सी एक मेहनत नहीं कर सकते, एक दस रुपया मासिक देके साधारण सदस्य बन जाओ। कार्यकारिणी में तो पांच सौ रुपये साल का दे दो। हमारी शक्ति जब रहेगी तो ये स्पीड गवर्नर जैसी छोटी छोटी चीजें, ये लकड़ियां जो अलग अलग होती हैं तोड़नी आसान होती हैं, जब बंडल हो जाता तो नहीं तोड़ पाते। अगर आपको लगता है कि हम सभी लोग एकत्रित होकर इस छोटी सी जो इनकी सरकार की जो चेन है इनकम की, आज लाखों रुपए तनख्वाह मिलती है इनको, उसके बावजूद भी ये बाहर से कमीशन का काम करते हैं, जिसका कमीशन आ गया उसका सर्टिफिकेट पास कर दिया। आज सिलेंडर टेस्टिंग की बात हम करते हैं, सरकार करवाए ना। दिल्ली फायर स्टेशन के कितने फायर स्टेशन हैं उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में, राजस्थान में, हरियाणा में, पंजाब में, महाराष्ट्र में, सब जगह फायर के ऑफिस है ना, वहां से सरकार निःशुल्क हमारे सिलेंडर जांच कराए, उनके पास अथॉरिटी है। सरकार सेफ्टी की बात करती है, सेफ्टी का काम सरकार का है, हमारा नहीं है मेरे मित्रों। कल की वीडियो में मैं आऊंगा कि गैस सिलेंडर के ऊपर क्या इस तरह से झोल झाल है। अगर आपको स्पीड गवर्नर के लिए ये बात मेरी ठीक लगी हो तो आप सदस्य भी बने, ऊपर नंबर लिखा है, इस पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप करें तो ज़्यादा उचित रहेगा। इसी पे आपको दस रुपये हर, हर महीने पेटीएम करना है, कार्य करने के लिए पाँच सौ रुपये करना है, चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। अच्छा लगे तो वीडियो को आगे से आगे जरूर पहुंचाएं। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।